विदेशी बाजार में कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों ने सरकार के लिए मुसीबत और बढ़ा दी है। ब्रेंट क्रूड का भाव तेरह हफ्ते के ऊपरी स्तर 124 डॉलर के ऊपर पहुंच गया है। क्रूड की कीमतों में बढ़ोतरी की वजह से घरेलू करेंसी रुपए पर दबाव लगातार बढ़ता जा रहा है। गुरुवार को डॉलर के मुकाबले रुपया सतहत्तर दशमलव आठ एक के स्तर तक पहुंच गया। रुपए की गिरावट को थामने के लिए सरकार और रिजर्व बैंक तमाम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उनका कोई असर नहीं दिख रहा है। सर, ये एक अजीब सी उलझन बन गई है, ना क्रूड रोके रुक रहा है, ना रुपया रोके रुक रहा है। पहले क्रूड पे बात, क्रूड पे जो डेढ़ सौ तक के अनुमान सामने आने लगे हैं, इसकी क्या वजह है?
शुभम, कच्चा तेल और रुपया एक किस्म का टॉक्सिक कनेक्शन बन गया है भारत की अर्थव्यवस्था के लिए के लिए और भारत के <clears throat> फाइनेंशियल और बजटरी मैनेजमेंट के लिए। ट्राइफिगुएरा ने कल कहा, ट्राइफिगुएरा दुनिया की बड़ी कमोडिटी ट्रेडर है और उसने कल ये, ये चेतावनी दी कि फिलहाल दुनिया के बाजार में कच्चे तेल की कीमतें डेढ़ सौ डॉलर तक जा सकती हैं। हम डेढ़ सौ डॉलर की कीमतों की बात अगर एक साल पहले सुनते थे तो हंसी आती थी कि ऐसा संभव नहीं था, लेकिन जिस दिन से ओपेक ने उत्पादन में बढ़ोतरी की है उस दिन के बाद से तेल ने 120 से नीचे का मुंह नहीं देखा।
नहीं देखा,
120 डॉलर से ऊपर का 120 डॉलर, 124 डॉलर पर बैरल के आसपास है। ओपेक देशों ने पूरी पूरी व्यवस्था के साथ दुनिया के तेल उत्पादक देशों ने कम से कम अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में ये अंतर्धारणा तो बना ही दी है कि उन्हें कच्चे तेल की महंगाई के लिए तैयार रहना चाहिए।
तैयार रहना चाहिए।
तो पहले अनुमान क्या थे? 110, 100, अब अनुमान है, उसके बाद दूसरे अनुमान आए 120, 124 जो गोल्डमैन सैक्स और मोर्गन के थे। अब अनुमान आ गए 150 डॉलर प्रति बैरल तक के।
डेढ़ सौ तक है,
तो 150 डॉलर प्रति बैरल तक के, के अनुमानों की दो बड़ी वजह है। रूस से आने वाला जो तेल छनकर रिसकर बाजारों में पहुंच रहा है और जिसे भारत और चीन जैसे देश, देशों में जाकर जा रहा है, जिसमें भारत से रिफाइन होकर एक्सपोर्ट हो रहा है, उस पर आने वाले समय में सख्ती होगी, इस बात की संभावना दिखाई दे रही है। एक दूसरी चीज ये कि अब यूरोप के देश इंक्रीजिंगली रूस का इंपोर्ट बंद करेंगे, रूस के तेल का इंपोर्ट बंद करेंगे जो पाइपलाइन के जरिए आता है, और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रूस के तेल की सप्लाई वैसे भी 10 से 20 परसेंट के हिसाब से लगातार घट रही है अप्रैल से मई के, के से लेकर जो ओपन मार्केट में तेल आता था। और तीसरी बड़ी चीज ये कि दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में डिमांड आ रही है। ओपेक देश अपने उत्पादन को रेगुलेट कर रहे हैं, थामे हुए हैं, क्योंकि उनकी लागतें जिस स्तर पर हैं उन्हें नया निवेश करने के लिए कच्चे तेल की कीमतों को ऊपर रखना जरूरी है।
जरूर है,
अगर उन्हें नया निवेश चाहिए नाइजीरिया को, को, लीबिया को, कजाकिस्तान को, सेंट्रल एशिया के देशों को अपनी तेल अर्थव्यवस्थाओं में को भविष्य के लिए तैयार करने के लिए, जिसमें वो निवेश रोक चुके थे, तो उन्हें इस घाटे में इस समय और ज़्यादा कच्चे तेल की कीमतें चाहिए। तो पूरा का पूरा माहौल, पूरा का पूरा माहौल कच्चे तेल की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी के लिए, और इसीलिए रिजर्व बैंक ने 105 डॉलर की औसत दर कल बताई।
और सौ रखी
अब हमें देखना है कि सरकार, केंद्र सरकार, रिजर्व बैंक ने अपना काम कर दिया और गेंद केंद्र सरकार के पाले में भेज दी। अब पेट्रोलियम मंत्रालय अगले एक हफ्ते में, दो हफ्ते में भारतीय बाजार में कच्चे में पेट्रोल डीजल की, एटीएफ की और बाकी पेट्रोल उत्पादों की कीमतों को लेकर क्या करता है, ये देखना होगा।
बिल्कुल, और ये डेढ़ सौ डॉलर की असली चुभन उस समय शुरू होगी जब पेट्रोल डीजल की कीमतें फिर से धीरे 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 बढ़ना शुरू हो जाएंगी। सर, अगला सवाल रुपए पे। पॉलिसी के बाद रुपए को कोई ताकत क्यों नहीं मिली? रुपया देखिए, कल पॉलिसी आई, उसके बाद से लगातार टूट रहा है। ऐसा माना जा रहा था कि ब्याज दरें बढ़ी हैं, आरबीआई ने कई मेजर्स उठाए हैं इन्फ्लेशन को कर्व करने के लिए, इससे रुपए को मजबूती मिलेगी?
हाँ, ये कल चौंकाने वाला घटनाक्रम था और कल चूंकि हमने ये पॉलिसी पर चर्चा की तो हम ये देखना चाह रहे थे कि रिजर्व बैंक के कल के फैसले का असर भारतीय मुद्रा की मजबूती पर या भारतीय मुद्रा की स्थिरता पर कितना पड़ता है, और इससे दिखाई देता है कि कहीं ना कहीं रुपए का, का कंट्रोल या लगाम रिजर्व बैंक के हाथ से छूट रही है। पिछली बार जब ऑफ पॉलिसी साइकिल में 40 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी हुई तो शुभम ने तब देखा था कि रुपए को थोड़ी ताकत मिली थी और रुपया कुछ समय तक मजबूती के स्तर पर रहा था, लेकिन कल से रुपया सत्तर अस्सी और सत्तर इक्यासी के नीचे स्तर पर जा रहा है।
मिली।
इसकी दो बड़ी वजह हैं। पहला जो हमने इससे पहले डिस्कस की कि 120 125 डॉलर का क्रूड भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए के लिए इस, इससे खराब कोई खबर नहीं हो सकती, क्योंकि विदेशी मुद्रा भंडार पर दबाव, महंगाई और इंपोर्टेड महंगाई, बहुत सारे आयाम इसे लेकर आते हैं और वो सीधे सीधे भारत की सबसे कमजोर जो, जो, जो जमीन है, ये जो सबसे बड़ी दरार है रुपए की, उस पर असर करते हैं।
नहीं हो सकता।
पर दो रिजर्व बैंक ने, बाजार के सूत्रों ने हमको ये बताया था कि मौद्रिक पॉलिसी से पहले रिजर्व बैंक ने बाजार में ठीक ठाक हस्तक्षेप किया था। डॉलर की डिमांड को ठंडा करने के लिए अपने विदेशी मुद्रा भंडार से डॉलर छोड़े थे, जिससे कि लोग की डॉलर की डिमांड हो सके। लोग कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण जो इंपोर्टर्स हैं वो अपने लॉसेज हेज करना चाह रहे थे, क्योंकि उनको लग रहा है कि ट्रेजेक्ट्री 120 125 तक जाएगी, तो अगर अभी बाजार में, आ, में कोई सौदे करने हैं तो उन्हें, उन, उन्हें सौदे कर लिया जाए। लेकिन एक चीज जो रिजर्व बैंक कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, जिस पर हमने पिछले इकोनॉमिक में विस्तार से चर्चा की थी, वो था भारत भारतीय शेयर बाजार से विदेशी निवेशकों की बिकवाली।
चर्चा की एफ I S का जाना
जो ताजे आंकड़े आ रहे हैं उस, उस हिसाब से 2008 के लीमन संकट के बाद ये सबसे बड़ी बिकवाली है। इतनी बिकवाली उस समय भी नहीं हुई थी जितना जितना आ, आ, पैसा विदेशी निवेशक भारतीय बाजार से निकाल रहे हैं, और उसका सीधा असर, सीधा संपर्क रुपए की और विदेशी मुद्रा भंडार की सेहत से पड़ रहा है।
नहीं आई थी,
और इसलिए कल रिजर्व बैंक की कोशिश थी कि ब्याज दरें बढ़ोतरी होने के साथ रुपए को सहारा मिलेगा, वैसा आज हुआ नहीं, और इसलिए शायद बाजार ने रिजर्व बैंक की पॉलिसी के पहले ही ये संकेत दे दिया था कि उन्यासी और इक्यासी रुपए के आसपास का लेवल है और उस तरफ रुपया बढ़ता दिखाई दे रहा है।
बढ़ता दिख रहा है।
एक और महत्वपूर्ण पहलू इसमें यह है कि चूंकि डॉलर मजबूत हो रहा है, डॉलर इंडेक्स की मजबूत हो, की मजबूती दिख रही है, जिसके कई सारे व्यवहारिक कारण हैं, वो भी रुपए की कमजोरी को बढ़ाने की एक बड़ी वजह है। पर रुपए की कमजोरी अन्य बाकी कारणों से, से, से अलग देखें तो दो सबसे बड़े आयात जो भारत इस साल करने जा रहा है, कोयला और कच्चा तेल। कच्चे तेल के का इंपोर्ट बिल पिछले छः महीनों में बुरी तरह बढ़ा है और नए कोयले आयात के ऑर्डर सीआईएल ने देने शुरू कर दिए। ये दोनों चीज़ें रुपए की कमजोरी की वजह से हमारे पर भारी पड़ेंगी।
और महंगाई का जो गणित है इससे बिगड़ना और तय है सर। अगर तीनों चीज़ों को मिला लें, उधर एमएसपी का बढ़ना, Crude Oil का महंगा होना और इधर रुपए का कमज़ोर होना, ये सारा कॉकटेल ऐसा बन रहा है जो महंगाई की जो आग है ये अभी जल्दी शांत नहीं होने देगा।
और ये बात रिजर्व बैंक ने खुलकर नहीं कही, जो बात आपने कही शुभम, वो बात रिजर्व बैंक की पॉलिसी के बिटवीन द लाइंस में पढ़ी जा सकती है। रिजर्व बैंक ने इतनी तेज़ी से ब्याज दरों में बढ़ोतरी की, पर बहुत से लोग ऐसे मानते हैं कि रिजर्व बैंक महंगाई की लड़ाई स्लिप कर रहा है, हार रहा है, यानी शुरुआती चरण में रिजर्व बैंक जितनी भी ब्याज दर में बढ़ोतरी करेगा उस हिसाब से उसे महंगाई में उतनी कमी की उम्मीद नहीं दिखाई दे रही। एक लगभग नब्बे बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी हो गई, एक फीसदी के आसपास की बढ़ोतरी हो गई और पैंतीस से चालीस बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी एक राउंड में और आएगी, पर रिजर्व बैंक को इस पूरे साल महंगाई अपने कंफर्ट लेवल से ऊपर रहने का ही की संभावना, और यह बहुत सामान्य रूप से दिखाई देता है कि महंगाई की लड़ाई, महंगाई ज़्यादा ताकतवर है और ज़्यादा भारी पड़ रही है रिजर्व बैंक और सरकार की तैयारियों पर।
बिल्कुल, और जैसा अंशुमान जी की बात को तर्क देने वाला जो ग्राफिक्स है इस समय आपकी स्क्रीन पर है, देखिए जैसे जैसे क्रूड बढ़ रहा है रुपए में कमजोरी वैसे वैसे बढ़ती जा रही है।